आज मैं आपको अपने पूरे टेरस गार्डन का ओवर्वी दिखाऊंगी और कुछ इस्पेशल टिप्स दोंगी पौधों से रिलेटर जो आपके बहुत ही काम की होगी वो और मेरे वीडियो को लाश्ट तक जुरूर देखें तो आपको मैं अपना टेरस गार्डन का ओवर् बिस्कस लगाया हुआ है और बहुत अच्छी समय फ्लारिंग हो रही है मिट्टी नाम मात रही है यहां सबजी के चलके वगरा ही डाल देती हूं काफी अच्छी फ्लारिंग होती है और यह चोटे-चोटे कंटेनर में आप देख रहे हैं मौस रोज वगरा है तो मेरे पास कई कलर्स के मौस रोज हैं जब आप मेरे चोटे-चोटे वीडियो शॉट्स देखते होंगे उसमें हर तरे के मेरे पास मौस रोज दिखते हैं और यहां पर देखिए परपल हर्ट है और बहुत सारे प्लांट्स यहां पर लगा रखें मैंने फ्रेंट्स अब यहां पर आप मेरे वीडियो को ज़रूर देखें काफी सुन्दर मेरे टेरस गार्डन में यहरे भरे पौधे हुए हैं इस साल गर्मी कुछ जादा पढ़ गई थी तो काफी सारे पौधे सुख भी गया हैं और बारिश का पानी पढ़ते ही इनमें हरा भरा फूल खिलने लगे हैं औ तो इस तरह से अपने टेरस गार्डन को मैंने छुटे-छुटे कंटेनर बड़े-बड़े कंटेनर में लगा करके रखा है अधिकर पौधे मेरे कटिंग के द्वारा लगाए हुए हैं और बहुत सारे पौधे बीच से त्यार हो जाते हैं यह सारे पौधे एक से दो-दो- तो उसे बोरी में भरते जाए धूप में रख रख करके वह सड़ता जाता है और उसकी खाद बहुत अच्छी होती है जब आप पौटिंग मिक्स त्यार करते हैं तो नीचे साइड में आप मिट्टी और मिट्टी के बाद में सबजियों के छिलके डालें और सबजियों के डालने के बाद उपर से फिर मिट्टी और पौधा लगा दे इस तरह से पूरा पौटिंग मिक्स त्यार होता है फ्रेंड्स